हेलो साथियों, नमस्कार। आज सभी को आज मैं ये बताता हूँ कि आप अपने बेरोज़गार भत्ते के फॉर्म को स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना होगा। जैसे ही गूगल ओपन होता है, यहाँ पर लिखना होगा राजस्थान सूचना पोर्टल। ठीक है, जैसे आप राजस्थान सूचना पोर्टल को ओपन करते हैं तो इसका फर्स्ट जो पेज होता है इसको ओपन क्या करेंगे, ओपन करेंगे। दोस्तों कुछ ही सेकंड में यहाँ पर आपके सामने पेज ओपन हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर राजस्थान सरकार के जो ऐप स्कीम दे रखी नाइन्टी नाइन ऊपर ना, इसको अपन क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राजस्थान सरकार के ऐप दिए होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार कहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप इसको ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं तो यहाँ पर लिखा आता है तैंतीस नंबर पर एम्प्लॉयमेंट, इसको अपन ओके कर देंगे। जैसे इसको ओके करेंगे, आप अपने दो तरीके से चेक कर सकते हो बेरोजगार भत्ते के स्टेटस को ना, अपने आधार कार्ड से व रजिस्ट्रेशन नंबर से, और दूसरे से आप नाम गांव तहसील से। तो अपन क्या करेंगे, दूसरे से चेक करते हैं भाई। ठीक है, और जैसे इसको ओपन करेंगे ये आ जाता है। ठीक है, इसका क्षेत्र आएगा कि आप शहरी से हैं ग्रामीण, तो इसको आप एक को टिक कर देंगे। जैसे आप ग्रामीण से इसको ओके किया, आपका ज़िला भाई कौन सा है, जैसे मान लो आपका ज़िला बाड़मेर, इसको कर दिया। ठीक है, पंचायत समिति आपको इसमें जैसे मान लो ये पंचभद्रा है, इसको कर दी। ठीक, ग्राम पंचायत कौन सी, जैसे ये कर देते हैं अपना, इसको ओके कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका बेरोजगार भत्ते का फॉर्म खुल जाएगा। ठीक है भाई, इस पंचायत समिति में पांच बच्चों के फॉर्म क्या हुए हैं अभी तक सबमिट हो पाए, तो इसको अपन ओके कर देंगे। चेक करते हैं भाई किन किन के ना, तो ये अपने सामने आ जाएगा। ठीक है, देखो इनमें से किस किस के नोट अप्लाइड, इसमें नोट अप्लाइड, नोट अप्लाइड है ना, इसमें भी क्या है नोट अप्लाइड, यानी अभी उसका क्या है बार बार बैक आ रहा है, तो उसने उसका कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया, इसका पेंडिंग में डाल दिया है। ठीक है ना, कुछ भी कारण हो सकता है। तो दोस्तों आप इसको ऐसे चेक कर सकते हो। इसकी पूरी जानकारी, जैसे मान लो इसका पेंडिंग में क्यों हुआ, तो अपन इसको ओके करते हैं। जैसे इसको ओके करेंगे दिखा देगा ये पेंडिंग क्यों, इसका बैक टू सिटीजन, या यानी इसका क्या है, इसका बैक आ गया है, इसने इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं देने के कारण इसको पेंडिंग में डाल दिया है। जैसे ही बैक सिटीजन के फॉर्म को क्या करेगा, ये आय घोषणा पत्र को फिर से फिल करके इसमें भर देगा, तो इसका फॉर्म क्या हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा और पेंडिंग का निशान यहाँ से हट जाएगा। तो प्यारे साथियों, आप इसको ऐसे ही चेक कर सकते हो। आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट्स करना। धन्यवाद साथियों।